हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं बुदुबार सुबार हिरन को बचाने की चक्र में पिकप गाड़ी पलट गई जिसमें पिकप गाड़ी में सबार एक व्यक्ति की मौके पर ही दर्दनाक मौत हो गई जोके दो अन्य लोग घायल हो गए आज पास के लोगों ने उन्हें जिला अस्पतार में भरती करवाया घ मौत के नारायन दास ने बताया कि सुभा गड़रा रोड से बार्ड मेर की तरफ आ रहे थे इसी दौलान हमें देखा कि देरासर के पास एक पिकप गाड़ी पलकी हुई थी जिसकी बाद हम लोग गाड़ी में डाल कर उन्हें जिला अस्पताल लाए जहां पर चिकित्सकों ने एक व्यक्ति को मुट्व खोशित कर दिया जबकि दो का इलाज चल रहा है ग्रावन थाने के हैट कॉंस्टेपल बाबुला ने बताया कि पिक अप गाड़ी में सबार लोग गड़रा रोड से बार्ड मेर की तरफ आ रहे थे तबी देरासर गाओं के पास सड़क पर चा जिसकी जानकारी मिलने पर मौके पर पहुचिया और शफ को कब्जे में लेकर जिला अस्पतार की मुच्री में रखवाया है वहीं इस हाथसे में चालक को मामूली चोट आई है जिसके एक अन्यय यूवक खाये है जिसे जिला अस्पतार में भर्ती करवाया गया है पुलिस के अनुसार परिजनों के रिपोर्ट के आधार पर मामूला दर्ज का रागगी कारवाय की जा रही है जागरूप टीवी के सम्वधता से बात करते हैं नारायन दास गुरतक का भाय इन्हों ने ये कहा जागरूप टेवे के सम्वधता से बात करते हैं बाबूलाल हैट कॉंस्टिपल इन्हों ने ये कहा है जिसके दी चौटे आई वह वरती है ड्राइवर के मामली चौटे आई ज्यादा कुस बीसेश नहीं लगी है कि परीजन मौके पर हैं बाद मौके कारवी के बोडी को सुपर कर दी जाएगी जागरूप टवी के बारड में से ठाकर राम मिगवाल के रिपॉर्ट